नमस्कार, मैं PRADYUMN TIWARI आप सभी के समक्ष उपस्थित हूँ। मित्रों, आज हम बात करेंगे कि वृष लग्न के बारहों भाव में मंगल का क्या फल होगा। मित्रों, यदि आपकी कुंडली के प्रथम भाव में यानी कि यहाँ पर यदि दो नंबर की गिनती लिखी हुई है तो आपकी वृष लग्न है, और यदि आपकी वृष लग्न है तो ये मंगल का फल आपके लिए है। तो आइए जान लेते हैं कि आपकी कुंडली में मंगल कहाँ पर बैठेंगे तो क्या फल देंगे। वृष लग्न के बारहों भाव में मंगल का क्या फल होगा, आइए जान लेते हैं। मित्रों, यदि वृष लग्न में मंगल प्रथम भाव में ही बैठे हों तो जातक ऊर्जावान, उत्साही, स्वाभिमानी, निरोगी और स्वस्थ होगा। जातक गंभीर और मेहनती होगा। जातक कोई भी काम बहुत उत्साह से करेगा। जातक स्पष्ट बोलने वाला होगा, मुंह पर बोलने वाला होगा। जातक शौकीन होगा, अपने ऊपर बहुत खर्च करेगा, परंतु जातक चिड़चिड़े स्वभाव का होगा। जातक उग्र स्वभाव का होगा और जातक के अंदर धैर्य की कमी होगी। जातक के स्वभाव के कारण जातक के घर में कलह होगी, परंतु जातक बड़ा व्यापारी होगा। जातक का वैवाहिक जीवन अच्छा होगा। यहाँ पर बैठे हुए मंगल यदि आपकी कुंडली में है तो आपकी कुंडली मांगलिक है। आइए दूसरे भाव में चलते हैं। मित्रों, यदि वृष लग्न में मंगल दूसरे भाव में बैठे हों तो जातक की वाणी कठोर होगी। जातक को नेत्र विकार हो सकता है। जातक थोड़ा आलसी भी होगा, परंतु जातक को पैतृक संपत्ति का अच्छा लाभ होगा। जातक भाग्यवान होगा। जातक वाणी से संबंधित काम करके खूब लाभ कमाएगा। जातक अच्छा सेल्समैन हो सकता है, परंतु जातक को अपने गलत निर्णयों के कारण नुकसान भी हो सकता है। जातक के अपने भाई बहनों से संबंध ठीक नहीं रहेंगे। जातक को फोड़ा फुंसी आदि होते रहेंगे। जातक को छोटी मोटी चोट चपेट भी लगती रहेंगी। आइए तीसरे भाव में चलते हैं। मित्रों, यदि वृष लग्न में मंगल तीसरे भाव में बैठे हों तो जातक मेहनती होगा, परंतु जातक को अपनी मेहनत का पूरा फल नहीं मिलेगा। जातक व्यर्थ के झगड़ों में फंस सकता है, फिजूल के झगड़ों में फंस सकता है। यहाँ पर बैठे हुए मंगल नीच के हैं, अतः जातक के अपने भाई बहनों से भी मतभेद होंगे, जातक के अपने पिता से मतभेद होंगे, परंतु यहाँ पर बैठे हुए मंगल भाग्य भाव को देखेंगे तो ऐसी स्थिति में जातक का समाज में सम्मान होगा, जातक समाज में सम्मानित होगा, परंतु जातक कोई भी काम पूरा नहीं करेगा, हर काम को बीच में ही छोड़ देगा, आलस्य भी कर सकता है। आइए चौथे भाव में चलते हैं। मित्र, यदि वृष लग्न में मंगल चौथे भाव में बैठे हों तो जातक को भूमि, भवन, वाहन आदि का सुख मिलेगा। जातक अच्छा व्यापारी हो सकता है। जातक खुद से भी बहुत सारी प्रॉपर्टी खरीदेगा। जातक अपने मित्रों पर खर्च करने वाला होगा, परंतु जातक थोड़ा गुस्सैल और जिद्दी स्वभाव का होगा। जातक के घर में कलह भी हो सकती है। यहाँ पर बैठे हुए मंगल सप्तम भाव को देखेंगे चौथी दृष्टि से, तो ऐसी स्थिति में हो सकता है कि जातक के घर में जातक की पत्नी और जातक की माता के बीच में कलह हो और ऐसी स्थिति में जातक परेशान रहेगा, जातक का मन अशांत रहेगा। परंतु यहाँ पर बैठे हुए मंगल लाभ भाव को देखेंगे, कर्म भाव को देखेंगे तो ऐसी स्थिति में जातक के विदेश में मित्र होंगे और जातक को विदेश से लाभ भी होगा। जातक के कार्य क्षेत्र की स्थिति अच्छी होगी। आइए पंचम भाव में चलते हैं।
मित्रों, यदि वृष लग्न में मंगल पंचम भाव में बैठे हों तो जातक तेजस्वी होगा, जातक खेल कूद आदि में रुचि रखने वाला होगा, स्पोर्ट में रुचि रखने वाला होगा। यहाँ पर मंगल सप्तमेश होकर के पंचम भाव में आए हैं तो जातक के प्रेम विवाह के भी योग हैं। यहाँ पर बैठे हुए मंगल यदि बुध के साथ में तात्कालिक मित्र हों, यानी कि मंगल यहाँ बैठे हों और बुध तीन घर पीछे अथवा तीन घर आगे बैठे हों, तो ऐसी स्थिति में जातक जुगाड़ू प्रवृत्ति का होगा। यहाँ पर बैठे हुए मंगल लाभ भाव को देखेंगे तो जातक किसी भी तरह से लाभ कमा लेगा। जातक के पास में बिल्कुल पैसे ना हो तब भी जातक कोई ना कोई जुगाड़ लगा करके और पैसा कमा लेगा। परंतु यदि यहाँ पर बैठे हुए मंगल बुध के साथ में तात्कालिक मित्र ना हो, यानी कि मंगल यहाँ बैठे हों और बुध यहाँ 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 बैठे हों, तो ऐसी स्थिति में फिर जातक अपने परिवार से ही परेशान हो जाएगा। जातक अपनी संतान के, अपने बच्चों की गलत आदतों से परेशान हो जाएगा और फिर जातक एकाकी जीवन जीने लगेगा, अकेलेपन में चला जाएगा। जातक की पढ़ाई भी पूरे नहीं हो पाएगी। यहाँ पर बैठे हुए मंगल फिर जातक को कोर्ट कचहरी आदि में भी फंसा सकते हैं। आइए छठे भाव में चलते हैं। मित्रों, यदि छठे भाव में मंगल बैठे हों तो जातक खर्चीले स्वभाव का होगा, जातक लापरवाह भी हो सकता है, जातक कामुक प्रवृत्ति का होगा। जातक के वैवाहिक जीवन में मतभेद होंगे क्योंकि यहाँ पर मंगल सप्तमेश होकर के षष्ठ भाव में आए हैं, अपने से द्वादश हो गए हैं, तो ऐसी स्थिति में जातक के वैवाहिक जीवन में भी मतभेद होंगे। जातक के जीवन साथी का स्वास्थ्य खराब रहेगा क्योंकि यहाँ पर मंगल सप्तमेश होकर के रोग रिपु ऋण के भाव में आ गए हैं, रोग भाव में आ गए हैं, तो जातक के जीवन साथी का स्वास्थ्य खराब रहेगा। जातक कर्ज आदि लेकर के भी परेशान हो सकता है, परंतु जातक भाग्यवान होगा क्योंकि यहाँ पर बैठे हुए मंगल भाग्य भाव को देखेंगे और यहाँ पर इनके उच्च की राशि है, तो ऐसी स्थिति में जातक भाग्यवान होगा। जातक अपने ऊपर खूब खर्च करेगा। जातक के शत्रु बहुत होंगे, परंतु यहाँ पर मंगल कारक होते हैं, तो ऐसी स्थिति में जातक शत्रुहंता होगा। जातक के विरोधी बहुत होंगे, परंतु जातक अपने विरोधियों को, अपने शत्रुओं को परास्त करेगा। आइए सप्तम भाव में चलते हैं। मित्र, यदि सप्तम भाव में मंगल बैठे हों तो यहाँ पर उनके खुद की राशि है, अतः जातक का जीवन साथी सुंदर, सुशील और भाग्यवान होगा। जातक के विवाह के बाद में जातक का भाग्योदय होगा। जातक के विवाह के बाद में जातक के कार्य की स्थिति, काम की स्थिति और भी अच्छी होगी। जातक के विवाह के बाद में जातक की प्रगति होगी। जातक यदि पार्टनरशिप में व्यापार करेगा तो उसमें भी लाभ कमाएगा, परंतु जातक के कार्य क्षेत्र में उतार चढ़ाव आते रहेंगे क्योंकि यहाँ पर बैठे हुए मंगल कर्म भाव को देखेंगे तो ऐसी स्थिति में जातक के कार्य क्षेत्र में उतार चढ़ाव तो आते रहेंगे और जातक के अपने पिता के साथ में मतभेद भी होंगे। जातक के वैवाहिक जीवन में भी थोड़े मतभेद होंगे, परंतु यहाँ पर बैठे हुए मंगल लग्न को और धन भाव को भी देखेंगे तो जातक धनवान होगा। आइए अष्टम भाव में चलते हैं। मित्रों, यदि अष्टम भाव में मंगल बैठे हों तो जातक के वैवाहिक जीवन में मतभेद होंगे क्योंकि मंगल सप्तमेश होकर के अष्टम में आ गए हैं।
तो ऐसी स्थिति में जातक के वैवाहिक जीवन में मतभेद होंगे। जातक को वाहन से दुर्घटना हो सकती है, अतः जातक को वाहन चलाने आदि में सावधानी रखनी चाहिए। यहाँ पर बैठे हुए मंगल धन भाव को देखेंगे, वाणी भाव को देखेंगे तो जातक की वाणी भी अशुद्ध हो सकती है और जातक को अपनी वाणी के कारण नुकसान भी हो सकता है। यहाँ पर बैठे हुए मंगल यदि आपकी कुंडली में हैं तो जातक वह काम तो बहुत सारे करेगा और पैसे भी कई रास्तों से कमाएगा, क्योंकि यहाँ पर बैठे हुए मंगल लाभ भाव को देखेंगे तो जातक कई रास्तों से पैसे कमाएगा। जातक मेहनती होगा, परंतु जातक की वाणी के कारण जातक को नुकसान हो सकता है। और यहाँ पर बैठे हुए मंगल वाणी भाव को देखेंगे तो ऐसी स्थिति में जातक के अपने भाई बहनों के साथ में भी मतभेद हो सकते हैं। यहाँ पर बैठे हुए मंगल तृतीय भाव को भी देखेंगे तो जातक के भाई बहनों के साथ में मतभेद हो सकते हैं, पैतृक संपत्ति को लेकर के मतभेद हो सकते हैं। नवम भाव में चलते हैं। मित्र, यदि नवम भाव में मंगल बैठे हों तो यहाँ पर मंगल उच्च के हैं, अतः जातक प्रबल भाग्यवान होगा। जातक के विवाह के बाद में जातक का भाग्योदय होगा। जातक व्यापार में भी खूब लाभ कमाएगा। जातक विदेश भी जा सकता है, विदेश आदि में नौकरी करके खूब लाभ कमाएगा। यहाँ पर बैठे हुए मंगल केंद्र त्रिकोण राजयोग बना रहे हैं और उच्च के तो हैं ही, तो ऐसी स्थिति में जातक के भाग्य से ही सब काम बन जाएंगे। जातक खूब मेहनती होगा और अपनी मेहनत से खूब सारी प्रॉपर्टी भी खरीदेगा, परंतु यहाँ पर बैठे हुए मंगल जातक की माता का स्वास्थ्य कमजोर कर देंगे। आइए दशम भाव में चलते हैं। मित्रों, यदि दशम भाव में मंगल बैठे हों तो जातक राजनीति अथवा सेना आदि में वरिष्ठ पद प्राप्त करता है। जातक मंत्री आदि भी बन सकता है। जातक को सरकार से लाभ होता है। जातक व्यापार करेगा तो व्यापार से भी खूब लाभ कमाएगा। जातक को अपनी माता से लाभ होगा। जातक मेहनती होगा, परंतु जातक किसी की बात सुनने वाला नहीं होगा। यहाँ पर बैठे हुए मंगल लग्न को देखेंगे तो जातक अपने मन की करने वाला होगा, किसी की नहीं सुनेगा। जातक जल्दबाज और क्रोधी प्रवृत्ति का होगा और जातक के अपने पिता के साथ में मतभेद भी होंगे। यदि यहाँ पर आपकी कुंडली में मंगल बैठे हैं तो आप अपने पिता की बात सुने, पिता की सलाह से काम करें, लाभ होगा। आइए एक ग्यारहवें भाव में चलते हैं। मित्र, यदि ग्यारहवें भाव में मंगल बैठे हों तो जातक को अपने बड़े भाई बहनों से लाभ होगा। यहाँ पर बैठे हुए मंगल षष्ठ भाव को देखेंगे तो जातक शत्रुहंता होगा। जातक के शत्रु बहुत होंगे, परंतु जातक अपने शत्रुओं को पराजित करेगा। जातक कई काम करने वाला होगा और जातक कई कामों से लाभ भी कमाएगा। जातक बुद्धिमान होगा। जातक अच्छी प्लानिंग करने वाला होगा। जातक रणनीति अच्छी बनाएगा। जातक की प्लानिंग कोई काट नहीं सकता। जातक ऐसी प्लानिंग करेगा कि सफल ही हो जाएगा। जातक को जीवन में पैसे की कमी नहीं होगी, परंतु जातक खर्चीले स्वभाव का होगा, खर्च भी बहुत करेगा। आइए बारहवें भाव में चलते हैं। मित्र, यदि बारहवें भाव में मंगल बैठे हों तो सप्तमेश होकर के मंगल अपनी ही राशि में आ गए हैं, तो ऐसी स्थिति में जातक शौकीन मिजाज का होगा, कामुक प्रवृत्ति का होगा। ऐसे लोगों के अंदर काम वासना बहुत ज़्यादा होती है। जातक अपने मन की करने वाला होगा। जातक का जीवन साथी का स्वभाव गुस्सैल होगा। जातक अपने छोटे भाई बहनों की खूब सहायता करेगा, परंतु जातक के छोटे भाई बहन उसको धोखा देंगे। जातक व्यर्थ के गलत कामों में भी खर्च करता रहेगा। हो सकता है कि जातक शराब आदि में या फिर कामुक अपनी काम वासना में ही खर्च करता रहे। तो ऐसी स्थिति में यदि यहाँ पर मंगल बैठे हैं तो आप अपनी काम वासना पर नियंत्रण करें, बाकी सब ठीक रहेगा। मित्रों, यदि मंगल पहले भाव में, चौथे भाव में, सातवें भाव में, आठवें भाव में या फिर बारहवें भाव में बैठे हों तो आपकी कुंडली मांगलिक है। मित्रों, आज हमने जाना कि वृष लग्न के बारहों भाव में मंगल कहाँ पर बैठेंगे तो क्या फल होगा। आज के लिए बस इतना ही। आशा करता हूँ कि ये जानकारी आपके लिए सहायक होगी। नमस्कार।